गड़त पेड़ागोजी की इस वीडियो में हम 20 महत्पुन प्रशन देखने वाले हैं जी हम इतरों टॉप 20 प्रशन देखेंगे और गड़त पेड़ागोजी का छटवा भाग इससे पहले 5 भाग अप्लोड की जा चुके हैं आते संभावत प्रशन में तरों आप किसी भी ट सबसे पहले कि वीडियो को प्रशन का आंसो कमेंट कर शकते हैं तो इसका सही जवाब है कि अंक गड़त की चार मूल भूत संक्रियाएं हैं योग, व्यकलन, गुड़ा और भाग ओके, option D इसका सही जवाब है अगला प्रश्ण है कि अध्यापक ने कच्छा चार के चात्रों को 36 टैल दी हैं और उन्हें सभी संभव आयतों में वेश्थित करने के लिए कहा है इस किरिया कलक्त के द्वारा निम लिखित में से कौन सी संकलपना को संभोधित नहीं किया जा सकता है इसका सही जवाब है कि आयतन, okay option C's का सही जवाब अगला प्रश्ण है कि वेन हिलेड के जामितिय इस्तर के अनुसार जो बिध्धारती आकरतिकियों को दिखावच के अनुसार वाणित और बरगी करत कर शकते हैं वे क्या हैं तो इसका सही जवाब है कि वे इस्तर जीरो मानसिक चित्रन है उके option C's का सही जवाब है अगला प्रश्ण है कि निम्न लिखेत मैंसे कौन सा खुला अंत वाला प्रश्ण है तो खुला अंत वाला प्रश्ण इन चारों में से है option A कि आप 15 को तीन से गुणा किस प्रकार करेंगे अगला प्रश्ण है कि गडित करने की युक्ती की रूप में सवाल हल करना मैं सामिल है क्या इसका सही जवाब है किसमें सामिल है किरिया कलाब आधारित उपागम option A इसका सही जवाब अगला प्रश्ण है कि जब राजन के सामने शाबदिक समस्थां आती हैं प्राइप पूछता है मैं जमा करूं या घटा मैं गुणा करूं या भाग इस तरह कि प्रश्ण क्या बताते हैं तो इस तरह कि प्रश्ण बताते हैं कि राजन शंख्या संक्रियां को नहीं समझता है वो कि अप्सन ए इसका सही जवाब है अगला प्रश्ण है कि गड़ित सि प्रशन की आगमन विधी का सिद्धांत है सामान शे बेसिष्ट की योड। प्रशन है कि बीज गड़ती शूत्र का अधिगम है क्या, तो बीज गड़ती शूत्र का अधिगम है व्यापी करण। अगला प्रश्ण है कि बताएगे नियमों को धारणों में प्रियुक कर उनकी पुष्की करना किस सिच्छन विधी से सम्मंद रखता है तो यह सम्मंद रखता है निगमन विधी से अगला प्रश्ण है कि नियम से उधारण की और किस सिच्छन विधी से सम्मंदित है तो निय प्रश्न है एक विध्यारती आठ मीटर लंबे और पांच मीच चोड़े आयत का परमाप ज्यान करने के लिए निम्न किरिया की परमाप आठ धन पांच धन आठ धन पांच बरावर 26 मीटर विध्यारती का हल के से सिच्छन विधी पर आधारेत है तो यह आगमन विधी पर उसके लिए 10 प्रश्रत बार्शक दर्शक ज्यान करने के लिए निम्न किरिया की हुई है तब बताईएगा कि यह कौन सी विधी है तो यह मित्रो निगमन विधी है उक्वाप्शन B इसका सही जबाब अगला प्रशन है कि निम्न मेंसे कौन सी विधी देखो सुनो और समझ के सिद्धन्द पर आधारित विदी है प्रदर्शन विदियों के अप्षिन भी इसका सही जवाग है अगला प्रश्ण है कि निमने लिखित प्रश्ण को पढ़िए एक सिद्धन एक वट्टे टू एक सिद्धन तीन बरावत तीन वट्टे आठ इस प्रश्ण में बिलूम ट वो है विशलिशन उक्र उप्षिन बी इसका सही जवाब है आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्ण है किस प्रकार के सह सम्मंद को इस्थापित करने के लिए गड़त अध्यापक को बिविन्य विश्यों के सम्मंद में आवश्यक तथा उप्योगी ज्यान आवश्यक होना च हमेशा सह सम्मंद को इस्थापित करने के लिए गड़त अध्यापक को ज्यान होना चाहिए प्रासंगिक शह शम्मंद होगा उप्षन एसका सही जवाब है अगला प्रश्ण है कौन सा बिंदू अध्यापक की व्यवशाई कुशलता के अंतरगत नहीं रखा जाता है तो अ प्रश्ण है कि छेत्रमिती पढ़ाते समय सिच्च का आगे बढ़ने से पहले बोड पर सभी शूत्र लिख देती है ये तरीका दरसाता है कि वह सिच्च का किसका अनपालन कर रही है तो अगर वह छेत्रमिती पढ़ाते समय सबसे पहले बोड पर सूत्र लिख देती है तो सेच्छेका के द्वारा मेगमन उपागम का अनुपालन किया जा रहा है तो मैं तो इस वीडियो में हमने 20 महत्वपुन प्रशन देखे इसी तरह से complete गरत पेडागोजी 20-20 प्रशनों के सेट में देखने के लिए आप प्रेलिश में जाएं और complete गरत पेडागोजी आप देख सकते हैं पीडियो आप हमारी विफसाइट से डानलूड कर सकते हैं गूगल पर साच करनतिजएजूकेशन डाट कॉम